I think उनको exact नहीं पता के players का हैं, ढूरने की कोशिश तो वो भी कर रहे हैं, nades उनके हाथ में जरूर हैं, बट जहाँ पे वो nades डाल रहे हैं, वहाँ पे कोई player अभी के लिए नहीं है, place बस इंतजार करते होए, चार players हैं, एक साथ फुश कर सकते हैं, और जी हाँ, place इस पर टी के लिए जरूर हुई, बट अमर जो दूर थे, वो value निकालेंगे, लेकिन इस battle में, 4v2 की battle में, एक player नियो को गवा दिया, godlike ने, मैं कहूंगा, यहाँ पे आप तीन, दो finishes लेके जरूर से गए हो, but you lost one player, and overall यह जीत तो नहीं है, godlike की, बट टेखिये, reverend क्या एक बार फिर से third party के ले आएगी, नहीं, बट उससे पहले 8bit जरूर से आचुकिया, and yes sir, 8bit आई है, fight लेने के ले, madman already, आपे पहले 8bit ही थी, यहाँ से 8bit निकले थी, and now once again 8bit is back, but I don't think so, 8bit यहाँ पर रुकने वाली, एक player already, यहाँ पर rotate कर तो रहे अपनी गाली से, but बाकी के player is mighty, madman, वो रुक चुके है, वो आच चुके है, and yes, godlike versus 8bit होने वाला है, नेड, अच्छा, madman का, down करेगा God El Amar को, what was that, एक कमाल का कोग ने एक और fight वहाँ पे gladiator और revenant के start हुई, but यह बहुत important fight है, 8bit, अगर यह revival को रोक ले मज़ा आजाएगा, madman उपर की ओर गए, बढ़ वहाँ पे player नहीं था, एक और need mighty का गया तो है, let's see, क्या mighty का वो need कमाल करेगा, DBS पे switch, मसले, बहुत जादा पंटे वाले, godlike e-sports के लि और मैं देखना चाहँगा, वो कितनी तेजी से अटाक करेंगे, godlike अमर, फिर से यहाँ पे knock, Z-God is the last man standing, कल हमने देखा था, Z-God की तरफ से एक लिप जलुद आया था, बठाज, वो उनको फिर से करके दिखाना पड़ेगा, points on the table अभी है नहीं, gladiators, उनका भी battle होता हुआ और revenant के साथ बठी गौड एक नेड़ आएगा और उनका भी खात्मा, godlike e-sports, eliminate होगी तेरवे पारदान पे